हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज दोस्तों 25 अगस्त 2021 और 25 अगस्त 2021 के जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं उन्हें हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। आज के जो भी 10 Question दोस्तों मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, आपको अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन है वो भी प्रेस करें ताकि Daily जो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ मैं उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं Question नंबर 1 से। Question नंबर 1 है कि किस शहर में नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन है जो NTPC, इसने 25 मेगावाट की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना वो लॉन्च की है। तो आंसर है विशाखापट्टनम। जो नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन है NTPC, इसने जो आंध्र प्रदेश का जो विशाखापट्टनम है उसमें जो सीमाद्री थर्मल स्टेशन है उसके जलाशय पर यह 25 मेगावाट की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना वो शुरू की है। ये जो फ्लोटिंग सोलर इंस्टॉलेशन में उसमें एक अद्वितीय एंकरिंग डिजाइन है जो लगभग 75 एकड़ में फैला हुआ है और ये फ्लोटिंग सोलर है उस प्रोजेक्ट में 1 लाख से अधिक जो सोलर पीवी मॉड्यूल है उससे बिजली पैदा करने की ये कैपेसिटी भी इसमें है। अभी विशाखापट्टनम है तो ये आंध्र प्रदेश का एक जिला है। नेक्स्ट Question है Question नंबर 2, केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग राज्य मंत्री हैं और जल शक्ति प्रहलाद सिंह पटेल के द्वारा किस राज्य में, में 7 स्वदेशी खाद्य उत्पादों को लॉन्च किया गया है? तो आंसर है दोस्तों मणिपुर राज्य में। मणिपुर में जो केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण है उद्योग राज्य और जल शक्ति प्रहलाद सिंह जी पटेल, इन्होंने जो मेक इन इंडिया पहल के तहत ये इम्फाल में, जो मणिपुर में इम्फाल में उसके सात स्वदेशी जो खाद्य उत्पाद है उनको लॉन्च किया गया है पटेल साहब के द्वारा। और ये स्वदेशी खाद्य उत्पाद है उसमें black rice laddu, black rice fruit एवं जो एंड नट कुकीज है, हॉट एंड स्पाइसी भुजिया जिसमें कम्बोक, मिक्सर, मणिपुरी कस्वा, ये सभी अंजीर के जैसे लड्डू हैं इनको इनके और ये जो उत्पाद इनको 10 लाख रुपए के बजट के प्रावधान के साथ जो TQS है ग्लोबल और गाजियाबाद के सहयोग से जो मणिपुर खाद्य उद्योग निगम लिमिटेड है मणिपुर खाद्य उद्योग निगम लिमिटेड, इसकी जो इंक्यूबेशन लैब परियोजना है उसके तहत इसको ये डेवलप भी किया गया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री कि इस राज्य में भारत के सबसे ऊंचे जो हर्बल पार्क है उसका उद्घाटन किया गया है। तो आंसर है दोस्तों उत्तराखंड राज्य में। तो उत्तराखंड का चमोली जिला है, वहां पर भारत और चीन सीमा के करीब जो माणा गांव है वहां पर ग्यारह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है भारत का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क। इसका उद्घाटन किया गया है जो ग्यारह हजार फीट की ऊंचाई पर। और उत्तराखंड के जो वन विभाग की अनुसंधान शाखा है वहां पर केंद्र सरकार के जो प्रतिपूरक वनीकरण कोष अभियान है कांपा, इस योजना के तहत माणा और वन पंचायत के द्वारा जो तीन एकड़ की भूमि पर यह पार्क है वो विकसित किया गया जो ग्यारह हजार फीट की ऊंचाई पर। और ये केंद्र सरकार की जो प्रतिपूरक वनरोपण निधि प्रबंधन और योजना प्राधिकरण है कांपा, इस योजना के तहत तीन वर्षों में इसको डेवलप भी किया गया है, जिसमें ये हर्बल पार्क में भारतीय जो हिमालय क्षेत्र में ऊंचाई वाले अल्पवाइन क्षेत्रों में लगभग चालीस प्रकार की प्रजातियां हैं वह पाई भी जाती है इसमें। अब उत्तराखंड है दोस्तों, तो उत्तराखंड के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है पुष्कर सिंह जी धामी। पुष्कर सिंह धामी ये प्रेजेंट टाइम उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं। और उत्तराखंड की राजधानी क्या है? तो वो है देहरादून। और उत्तराखंड में टोटल जिले हैं दोस्तों तेरह, तेरह जिले हैं टोटल। उत्तराखंड की स्थापना कब हुई? तो उत्तराखंड की स्थापना हुई नौ नवंबर दो हज़ार को। नौ नवंबर दो हज़ार उत्तराखंड की स्थापना। और प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल कौन है? तो वो है बेबी रानी मौर्य। रानी मौर्य ये प्रेजेंट टाइम में उत्तराखंड के राज्यपाल हैं। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर, पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हुआ है और वह किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? तो आंसर है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे कल्याण सिंह, जिनका हाल ही में निधन हुआ है कल्याण सिंह जी का। ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और राज्य राजस्थान का पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं कल्याण सिंह। इनका निधन हो गया है इक्कीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को, जिनकी इस उम्र उम्र है नवासी वर्ष, जिन टाइम इनकी मृत्यु हुई थी। इनका निधन हुआ था वो लखनऊ में हुआ था। और कल्याण सिंह वो उन्नीस सौ इक्यानवे में सन उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार पहली बार राज्य के मुख्यमंत्री बने और चौबीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे से छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तक और 21 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे से 12 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे तक ये मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं उत्तर प्रदेश के। और प्रेजेंट टाइम उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ वो उत्तर प्रदेश के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट Question है Question नंबर फाइव। अगस्त में किस तारीख को धर्म और या विश्वास के आधार पर हिंसा के जो शिकार लोग हैं उनकी याद में जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है दोस्तों 22 अगस्त को। 22 अगस्त 2021 को जो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के जो से पीड़ित लोग हैं उनकी याद में अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया और इसे पहली बार सन 2019 में आधिकारिक बनाया गया था। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स। किस संगठन ने एआई जो सक्षम वर्चुअल असिस्टेड ऊर्जा है उसको लॉन्च किया है? तो आंसर है दोस्तों Bharat petroleum corporation limited BPCL, इनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है, जिसमें ये बीपीसीएल ने जो ये एआई है उस क्षमताओं के साथ इसको वर्चुअल असिस्टेंट ऊर्जा को लॉन्च किया है, जिसमें 600 से अधिक उपयोग के लिए मामलों पर इसे प्रशिक्षित किया गया है। और जो बीपीसीएल है इसके ग्राहक है जो इंटरफेस को पूर्ण रूप से और डिजिटल रूप से एकीकृत बनाने के प्रयास में है, जिसमें किसी भी पर्सन के लिए अब कंपनी है उसकी वेबसाइट पर यह चैट बॉक्स भी उपलब्ध रहेगा। और ये ऊर्जा है वो तेरह भाषाओं में, जैसे अंग्रेजी, हिंदी, तमिल, कन्नड़, मलयालम, तेलुगु, मराठी, गुजराती, उड़िया, बंगाली, पंजाबी, असमिया इस भाषा में भी बोलती है। नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन, किस संगठन ने अपनी एक तरह का पहला उद्योग प्रौद्योगिकी गठबंधन है अलायंस उसको लॉन्च करने के लिए society for innovation and entrepreneurship IIT जो बॉम्बे है उसके साथ भागीदारी की है? तो आंसर है दोस्तों इंटेल के द्वारा। इंटेल ने जो इंटेल है इसने इंटेल इंडिया ने जो society for innovation and internet entrepreneurship है आईआईटी बॉम्बे, इसके सहयोग से भारत में जो उद्योग है 4.0 इसमें परिवर्तन को तेज करने पर ध्यान के साथ साथ अपनी तरह का पहला जो उद्योग प्रौद्योगिकी गठबंधन है प्लगइन एयरलाइंस इसको लॉन्च किया। और ये एयरलाइंस वो बड़े उद्यमों, छोटे और मध्यम जो प्रकार के बिजनेस है, जिसमें सिस्टम इंटीग्रेटेड स्टार्टअप है, इनको भी इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट, किस संगठन ने लघु व्यवसाय ऋण पहल नामक एक नई ही पहल लॉन्च की है? तो आंसर है फेसबुक के द्वारा। तो फेसबुक इंडिया ने बाईस सॉरी बीस अगस्त 2021 को स्मॉल बिजनेस लोन जो इनिशिएटिव है नामक एक नई पहल है वह लॉन्च की है, लघु व्यवसाय ऋण पहल इसको लॉन्च किया गया है। यह पहल जो ऑनलाइन लेंडिंग प्लेटफॉर्म जो इंडिफी है उसके साथ साझेदारी में शुरू की गई है, जो छोटे और मध्यम जो बिजनेस हैं उनको स्वतंत्र रूप से जो भागीदारों की सहायता से क्रेडिट तक पहुँचने प्राप्त करने के लिए सहायता प्रदान करेगा, जो फेसबुक पर अपना एडवर्टाइजमेंट देते हैं। और ये भारत का पहला देश है जहाँ पर भारत वो पहला देश है जहाँ पर फेसबुक ने यह पहल शुरू की है। जो ये सुविधा है वो व्यवसाय के लिए खुली है, जो भारत के 200 से कस्बों और शहरों में ये रजिस्ट्रेशन भी इसका हो चुका है। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन, किस संगठन ने गूगल क्लाउड गैरेज है वह लॉन्च किया है? तो आंसर है दोस्तों टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। जो टीसीएस है उसने एंटरप्राइज ग्राहकों को क्लाउड सॉल्यूशन प्रोटोटाइप जो एप्लीकेशन का एक मूल्यांकन करने और व्यावसायिक अवसरों को संबोधित करने के लिए जो एनालिटिक्स लागू करने में मदद करेगा, जो गूगल क्लाउड गैरेज है इसको लॉन्च किया गया है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है दोस्तों Question नंबर टेन, उत्तर प्रदेश सरकार ने जो राम मंदिर है उस तक जाने वाले मार्ग का नाम वह किस मुख्यमंत्री के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो आंसर है दोस्तों कल्याण सिंह के, जो उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम है प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल, वो है केशव प्रसाद मौर्य। इन्होंने अयोध्या में जो राम जन्मभूमि परिसर है वहां तक जाने वाली सड़क का नाम है वो कल्याण सिंह मार्ग रखा गया है। इसके साथ ही जो अलीगढ़ एयरपोर्ट का नाम भी अब कल्याण सिंह के नाम पर रखने का विचार भी चल रहा है, जिसको लेकर कैबिनेट में जल्दी भी फैसला भी इस पर हो सकता है। जो कल्याण सिंह अलीगढ़ है उसके अतरौली में ही ये जन्मे थे और कल्याण सिंह दो बार उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। वहीं पर जो केंद्र में मोदी सरकार है उन्होंने बनने के बाद उन्होंने राजस्थान और हिमाचल प्रदेश का राज्यपाल भी बनाया गया था। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you all of you.